प्रश्न है, यदि 8 का power x plus one equal to sixty four हो तो 3 का पावर टू एक्स प्लस वन का मान क्या होगा? तो इसको हम लोग हल करेंगे। तो इसके लिए लिखेंगे 8 का power x plus one equal to sixty four और सिक्सटी फोर एट का पावर होता है, मतलब 8 को अगर हम लोग दो बार गुना करेंगे, 8 को दो बार गुना करेंगे तो 64 होगा। तो हम लोग लिखेंगे eight x plus one equal to eight का पावर दो। तो इधर 8 और इक्वल टू के उधर भी 8 है, तो हम लोग पावर को इक्वल कर देंगे। तो दोनों तरफ का पावर है x plus one equal to two. यहाँ से हम लोग x का मान निकाल सकते हैं। तो हम लोग लिखेंगे x equal to two minus one, तो x का मान निकल गया कितना, 1। अभी हम लोग क्वेश्चन को हल करेंगे। हम लोग को निकालना है 3 का पावर टू एक्स प्लस वन का मान कितना होगा। तो इसके लिए हम लोग लिखेंगे थ्री टू का पावर टू एक्स प्लस वन। तो यहाँ पे हम लोग x का मान बैठा देंगे, जो x का मान कितना है, x का मान 1 है, तो हम लोग लिखेंगे 3 का पावर दो गुना वन प्लस वन, तो हल होके निकल जाएगा 3 का पावर 3, तो आंसर होगा 27। तो ऐसे ही वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, ताकि आगे भी ऐसे ही आपके, आप लोगों के लिए वीडियो ला सकूं। तब तक के लिए धन्यवाद।